Hello everyone, welcome to crazy GK trick. Friends, आज हम बात करने वाले हैं Japan के पूर्व प्रधानमंत्री Shinzo Abe के बारे में। हाल ही में जब वो Japan की नारा सिटी में एक कैंपेन कर रहे थे, उस दौरान उन पर गोली चलाई गई और उस दुर्घटना में उनकी हत्या हो गई। इस दुखद घटना के बाद इंडियन प्राइम मिनिस्टर ने इस घटना पर शोक जताया और India में एक दिन का राष्ट्रीय शोक भी घोषित किया। Shinzo Abe Japan के सबसे लंबे समय तक प्राइम मिनिस्टर रहे। उन्होंने अपने कैरियर के स्टार्ट में बोला था कि Japan is back, और यही तीन शब्द Shinzo Abe की पॉलिटिक्स को डिफाइन करते हैं। वो बताते हैं कि किस तरह से Shinzo Abe ने Japan की पॉलिटिक्स में और वर्ल्ड पॉलिटिक्स में अपनी एक जगह बनाई। उनका व्यक्तित्व Japan की पॉलिटिक्स में आज सबसे ऊपर है। उन्होंने अपनी एक अनोखी और अद्वितीय छाप छोड़ी है, ना ही Japan पॉलिटिक्स में बल्कि वर्ल्ड पॉलिटिक्स में। तो आज हम इस वीडियो में Shinzo Abe के बारे में और गहराई से जानने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर हम सबसे पहले बात करते हैं Shinzo Abe के पॉलिटिकल कैरियर की। Shinzo Abe का जन्म 21 सितंबर 1954 में टोक्यो में हुआ था। उनके पिता शिंतारो आबे Japan के फॉरेन मिनिस्टर थे और उनके दादा नोबुसुके किशी Japan के पूर्व प्रधानमंत्री रहे थे। Shinzo Abe 1977 में Japan की साइकी यूनिवर्सिटी से पॉलिटिकल साइंस में ग्रेजुएशन प्राप्त करते हैं। उसके बाद वो कुछ समय यूएस में जाकर पब्लिक पॉलिसी की स्टडी करते हैं यूनिवर्सिटी ऑफ साउथ कैलिफोर्निया में। उन्होंने कुछ समय कोब स्टील फर्म में भी काम किया। उसके बाद 1982 में वो ये काम छोड़ देते हैं और Japan की फॉरेन मिनिस्ट्री में काम करना चालू करते हैं। वो पहली बार 1993 में लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी से एज अ लेजिस्लेटर इलेक्ट होते हैं। उसके बाद वो 2005 में प्राइम मिनिस्टर कुनिचिरो कोइज़ुमी के अंतर्गत चीफ कैबिनेट सेक्रेटरी अपॉइंट होते हैं। उसी साल वो लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी के हेड भी इलेक्ट होते हैं और 2006 में वो Japan के पहली बार प्राइम मिनिस्टर बनते हैं। उसके बाद 2007 में Shinzo Abe प्राइम मिनिस्टरशिप से रिज़ाइन कर देते हैं अपने स्वास्थ्य कारणों की वजह से। फिर 2012 में Shinzo Abe दूसरी बार Japan के प्राइम मिनिस्टर बनते हैं और उसके बाद 2020 तक वो Japan के प्राइम मिनिस्टर रहते हैं और 2020 में भी वो इसलिए रिज़ाइन करते हैं क्योंकि उनका स्वास्थ्य ठीक नहीं था। यहाँ पर हमको ये बात नोट करना चाहिए, Shinzo Abe जब 2006 में पहली बार प्राइम मिनिस्टर बनते हैं तब वो उस वक्त Japan के यंगेस्ट प्राइम मिनिस्टर होते हैं वर्ल्ड वॉर टू के बाद। As a prime minister Shinzo Abe Japan की पॉलिटिक्स में स्टेबिलिटी लाते हैं और Japan की इमेज वर्ल्ड स्टेज पर रीडिफाइन करते हैं।
उन्होंने 2013 में तीन फॉरेन पॉलिसी प्रायोरिटीज़ को आउटलाइन किया था, जिसमें उनने बताया कि उनका पहला काम यह है कि Japan को अब वो रूल बेस्ड ऑर्डर का लीडर देखते हैं, खासकर indo Pacific रीजन में। दूसरी बात उन्होंने कही कि Japan को अब वो गार्जियन ऑफ ग्लोबल कॉमन्स बनाएंगे, यानी कि अब वो लाइक माइंडेड कंट्रीज़ के साथ मिलकर काम करेंगे और जो ग्लोबल इश्यूज़ हैं उन पर साथ मिलकर काम करेंगे। यहाँ पर USA, India, Australia और साउथ कोरिया ये प्रमुख कंट्रीज़ रहीं जिनके साथ Shinzo आबे ने मिलकर काम किया। तीसरी बात यहाँ पर Shinzo आबे चाहते थे कि Japan अपनी मिलिट्री को भी और दुरुस्त करे और जो वर्ल्ड वॉर टू के बाद Japan ने पैसिफिस्टिक कॉन्स्टिट्यूशन लिया है, जहाँ पर वो अपनी मिलिट्री को बहुत लिमिटेड यूज़ करता है, उसका यूज़ वो बढ़ाना चाहते थे और राइज ऑफ चाइना को देखते हुए Shinzo आबे ने इस दिशा में भी काम किया। उन्होंने अपने कार्यकाल में Japan और यूएस के बीच संबंधों को और सुधारा और दृढ़ करा। इसी के साथ वो India के साथ भी अपने रिश्तों को काफ़ी आगे ले गए। Japan और India के बीच संबंध काफ़ी अच्छे रहे उनके कार्यकाल के बीच। Shinzo आबे पहली बार प्राइम मिनिस्टर बनने के बाद India में आए थे और जब वो India आए थे उन्होंने इंडियन पार्लियामेंट में एक स्पीच दी जो काफ़ी फेमस हुई, confluence of two seas speech के नाम से। यहाँ पर उन्होंने बताया कि Japan एक तरफ पैसिफिक ओशियन को रिप्रेजेंट करता है और India दूसरी तरफ इंडियन ओशियन को रिप्रेजेंट करता है। और जो आज हम indo Pacific का कॉन्सेप्ट यूज़ करते हैं वो पहली बार Shinzo आबे ने ही दिया था इंडियन पार्लियामेंट में स्पीच देते हुए। उसके बाद Shinzo आबे 2014 में India आते हैं as a chief guest of Republic Day parade और वो Japan के पहले प्रधानमंत्री होते हैं जिनको ये सम्मान दिया गया था इंडियन गवर्नमेंट द्वारा। उसके बाद 2014 में India और Japan ने अपनी बायलैटरल रिलेशनशिप को special strategic and global partnership में अपग्रेड किया। उसके बाद हम देखते हैं कि India और Japan सिविल न्यूक्लियर एनर्जी में कॉपरेट करती है, मैरीटाइम सिक्योरिटी में कॉपरेट करती है, बुलेट ट्रेन को लेकर साथ में आती है, एक्ट ईस्ट पॉलिसी में Japan एक बहुत बड़ा रोल प्ले करती है और फाइनली indo Pacific रीजन में Japan और India मिलकर काम करते हैं। यहाँ पर Shinzo आबे ने ही quad group बनाने में एक प्रमुख भूमिका निभाई। quad group में India, Japan, USA और Australia मिलकर indo Pacific रीजन में साथ काम करते हैं। indo Pacific रीजन में पीस रहे और फ्री ट्रेड होता रहे, कोई भी सिक्योरिटी इशू ना आए, खासकर जब हम चाइना का राइज देखते हैं उसके नज़रिए से quad group एक बहुत बड़ी भूमिका निभाने वाला है आने वाले समय में। तो यहाँ पर हमको पता चलता है कि India और Japan कितने क्लोज आ गए थे और इसलिए यहाँ पर इंडियन गवर्नमेंट ने जनवरी 2021 में Shinzo आबे जी को पद्म विभूषण से सम्मानित किया। उन्होंने Japan की इकोनॉमी में जो भूमिका निभाई उसके लिए एक नया टर्म है फ्रेंड्स, जिसको बोला जाता है आबेनॉमिक्स। तो ये बताता है कि उन्होंने ना ही Japan के लिए बल्कि वर्ल्ड स्टेज पर भी एक बहुत बड़ी भूमिका निभाई। उनका ये जो योगदान है वर्ल्ड पॉलिटिक्स में उसको भुलाया नहीं जा सकता। यहाँ पर Shinzo आबे पर 41 साल के व्यक्ति ने गोली चलाई थी, जिसको Japan की पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है।
फ्रेंड्स, हमने इतिहास में पहले भी देखा है जहां पर पॉलिटिकल लीडर्स को असैसिनेट किया गया। अगर हम कुछ प्रमुख पॉलिटिकल असैसिनेशंस पर नज़र डालें तो यहाँ पर हम सबसे पहले बात कर सकते हैं जूलियस सीजर की, जिनको 44 बीसी में असैसिनेट किया गया था रोम रिपब्लिक के अंदर। उसके बाद हम देखते हैं यूएस के प्रेसिडेंट अब्राहम लिंकन का असैसिनेशन 1865 में, जहां पर उनको सिविल वॉर के बाद असैसिनेट कर दिया गया था। अब्राहम लिंकन ने जो ब्लैक स्लेव्स होते हैं उनके फ्रीडम के लिए बहुत काम किया और उन्होंने यूएस पार्लियामेंट में इमेंसिपेशन ऑफ स्लेवरी एक्ट को पास कराने में बहुत बड़ी भूमिका निभाई थी। और उसके बाद हम देखते हैं जॉन एफ कैनेडी, जो USA के प्रेसिडेंट थे, उनकी हत्या की जाती है 22 नवंबर 1963 को। जॉन एफ कैनेडी ने बहुत प्रमुख भूमिका निभाई थी जब 1962 में क्यूबन मिसाइल क्राइसिस देखने को मिलती हैं USA और रशिया के बीच। उसके बाद हम देखते हैं जून 28, 1914 में आर्च डूक फ्रेंच प्रेसिडेंट का मर्डर किया जाता है गैवरिलो प्रिंसेप द्वारा, जिसके बाद हम देखते हैं कि दुनिया में वर्ल्ड वॉर वन चालू हो जाता है। उसके बाद India में महात्मा गांधी जी की हत्या होती है 30 जनवरी 1948 को। महात्मा गांधी जो पूरी दुनिया के लिए शांति और अहिंसा के प्रतीक थे, उनकी हत्या के बाद पूरी दुनिया शोक व्यक्त करती है और करोड़ों भारतीय उस समय सड़कों पर आते हैं उनको अपनी श्रद्धांजलि देने। फिर हम देखते हैं 4 अप्रैल 1968 को मार्टिन लूथर किंग जूनियर की हत्या होती है, जो गांधी जी से काफ़ी प्रभावित थे और वो अमेरिका के आइकॉनिक सिविल राइट्स लीडर थे। फिर हम देखते हैं 1984 में इंदिरा गांधी जी की हत्या की जाती है उनके ही दो पर्सनल बॉडीगार्ड्स द्वारा, जिसका कारण बताया जाता है ऑपरेशन ब्लू स्टार। फिर हम देखते हैं 1991 में राजीव गांधी जी की हत्या होती है, जहां पर सुसाइड बॉम्ब के थ्रू उनकी हत्या की जाती है। 2007 में पाकिस्तान में भी बेनज़ीर भुट्टो की हत्या की गई थी, जब वो एक इलेक्शन रैली में अपनी पार्टी का प्रचार करने गई थी। तो फ्रेंड्स, इतिहास में काफ़ी ऐसे एग्जाम्पल्स हैं जहाँ पर हमको देखने को मिलता है कि पॉपुलर लीडर्स की हत्या की गई। मगर फ्रेंड्स, इतिहास से हमको ये भी सीखने को मिलता है कि व्यक्ति मात्र की हत्या होती है मगर विचारधारा की हत्या नहीं होती। हम India में आज भी देखते हैं कि गांधी जी तो नहीं रहे, मगर गांधी जी के जो मूल हैं, आदर्श हैं, वो आज भी India में ज़िंदा हैं। और सिमिलरली जो भी ये ग्रेट लीडर्स रहे हैं, उनके आदर्श और उनका मार्गदर्शन आज भी उनके देश और दुनिया को काम आता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने Japan के पूर्व prime minister Shinzo Abe जी के बारे में थोड़ी गहराई से जानने की कोशिश करी और एक नज़र डाली पॉलिटिकल असैसिनेशंस पर। आई होप आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Till then friends, bye bye and take care.